समन्वे और आपसी सहयोग यहां ऐसा मंत्र है जिसे बड़ी बड़ी जंग भी जीती जा सकती है लेकिन कोल इंडिया के जो शदस्ते हैं जेवी सिस्याई के उनमें यह कमी देखी जा रही है ना तो आपसी समन्वे हैं और नहीं एक जूटता देखी जा रही है और यहीं वज ठक चौती बैठक भी हो गई कोलकत्ता में लेकिन इसका कोई फलाफल नहीं मिला उल्टे फरवंधन के और से एमजबी के नाम पर तिन परसेंट और कोल इंडिया की अनुसंगी काई सी एमपीडी आई एल को एमी सीर के साथ मर्ज करने का फर्मान जारी कर दिया गया नमस्क काफी मन्थन के बाद कई लोगों से बात्चित करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि पिछली दिनों जो भी कोल इंडिया ट्रेड यूनियन वा अन्य जिस तरह के भी परिवेश में जिस तरह की भी घटनाए घटी है उस घटनाओं में यह जम कर जो भी तत्य उबरे हैं उन तत्यों के अधार पर परवंधन ट्रेड यूनियन के निताओं के साथ साथ मजदूरों के सोसन पर लगी हुई है हलाकि कोरोना काल में भी कोईला मजदूर कोईला खादावने में जाकर कोईला का उत्पादन किया रास्टर को कोईला दिया जिसके करन कई बिजली घरों में जहां बंदी के ककायाद पर थे उन बिजली घरों को कोईलया उत्पादन कर वहां तक देने का काम कराया बावजूद इसके जब उनके भविश्य पर यारी कोल इंडिया के जो मजदूर है उनके भविश्य उनकी एमजीबी उनका जो वितन्द है उस पर या अन्य सुविदहाओं पर जब चर्चा होने लगती है तब पर जो नतीजा है वह उसके सामने आ जाता है और वह अपने मन के मुताविक काम करने लगता है इस बार कोलकत्ता में जो बैठक हुई उस कोलकत्ता की बैठक में भी कुछ ऐसा ही सामने आया कि एक संगठन के बड़े नेता ने अपने छोटे नेता को जमकर साजनीरी ग्रूप स एपिसोड में करेंगे कुछ संगठन के कि संगठन के लोग थे जिन्होंने ऐसा किया है इसके पुर्व में भी एक और संगठन के लोग बैठने उठने को लेकर जो कर रहे थे और इसके अलावा अन्य कई कि कारगुजारियां हुई हैं जिसके कारण प्रवंधन या समझ चुका है कि कोल इंडिया में अभी तो केंद्रिय ट्रेड इनन के नाम पर महस्चार ही है बीमेस एचमेस सीटू और एटक और इन चारों में आपसी कोई समन्वे कोई आपसी सहयोग नहीं है हलाकि कई लोगों का यह मन्ना है कि पिछले दू दिनों के हरताल में या समझ में आ गया प्रवंधन को कौर्मेंट को कि हम जू चाहेंगे जैसे चाहेंगे वो इसे कर लेंगे मजदू संगठें के लोग मेरा कोई कुछ नहीं भी गापाएगा 22 अप्रेल को इधर होना है जेबी सिसे के बैठक और वहीं 13 अप्रेल को कोईल मंत्राले द्वारा पत्र निर्गत कर दिया गया पत्र जारिक कर दिया गया कि कि CMPDI-L और MECL को मर्ज कर देने का पर्मिशन मर्ज करने के लिए अप्रूभल मंत्राले द्वारा मिल गई है संबंधित लोगों को संबोधित करते हुए Ministry of Mines के Director Technical परदीव सिंग ने लिखा था यप पत्र में लिखा है इन वाक्यों से यह स्पस्ट है कि यह अप्रूब्ड हो चुका है अब इसके लिए मदूर संगठान जब तक मजबूति के साथ एक होकर नहीं लड़ेंगे मजबूति के साथ एक होकर आगे नहीं बढ़ेंगे इसका कोई रिजल्ट नहीं होगा और CMPDIL को कोल इंडिया से अलग करते हुए MECL के साथ मर्च कर दिया जाएगा हलाकि जेबिसी सीया की जो बैठक हुई उसमें दो बिंदू जब सामने आये एक तो हुआ कि एमजी भी तीन परसेंट देने का प्रस्ताव कोल इंडिया प्रवन्धन दोरा लाया गया जिसे मौखी कुरूप से लोगों ने अस्विकार कर दिया वहीं एमिसीयल और सीएमपीडियायल को जब एक साथ मर्च करने के बात आये तो चारो ट्रेड यूनियन के लोगों ने संजुक्त रूप से कोईला मंत्राले को या प्रस्ताव भेज दिया कि उन्हें यह कताई मंजूर नहीं है कि सीएमपीडियायल को एमिसीयल के साथ मर् संद्राले कोल इंडिया प्रवंधन के पास पत्र पहुचा तो संजूग कहा जाए कि इस पत्र का परिणाम कहा जाए कि इस पत्र से ना केवल को इंडिया प्रवंधन बलके सरकार भी दवा में आगे और यही वज़ा है कि सीटू के और जेवी सिस्याई के जो शदस्य हैं डीडी रमान अंदन उनके पास क्वेला मंत्राले के जो मंत्री है क्वेला मंत्री प्रलाद जोसी जी का फोन आया और उन्होंने कहा है कि इस मुद्दे को लेकर वे आपस में बैठ कर बाचित करेंगे हमारा यही कहना है कि जब तक किसी मुद्दे को लेकर आपसी सम्मानवर नहीं होगा मजदूर संगठनों में तब तक कुछ नहीं होने जा रहा है मजदूरों के बीच यह काफी अशंतोष की स्थिति है कि आखिर हम हमारा मांग हमारी जो डिमांड्स हैं उसको कौन पूरा कराएगा कि उधार ससंकित हैं मजदूर संगठन के लोग कि बीस बाइस पिछले बीस बाइस को जो हर्ताल हुआ उसमें जो इस्थिति बनी उसको लेकर वो लोगे ससंकित हैं कि अगर हम नोटिस दे भी देते हैं परवन्दान को किसके बल पे कौन हर्ताल सफल करेगा जब तक हर्ताल सफल नहीं होगा परवन्दान पर दौप बनेगा नहीं ऐसी स्थिति में जो भी ट्रेड उन्डन के लोग हैं संजूक्त रूप से उन्हें सेमिनार करना चाहिए संजूक्त रूप से उन्हें कमपनी वह हम यह नहीं कह रहे हैं कि अब प्रयूजनावार चल इसे भी मजदूरों का विश्वास नहीं रहा है चाहिए बीमेस हो चाहिए वह सीटु हो चाहिए एटक हो लोगशन अच्छाहिए इसे एचमेस इसका कारण यह है कि सभी जीतने भी लिडरान हैं पूर्ब में भी कई एक एपिसोड में हमने कह चुका है और खुद ही बड़े-बड़े निताओं ने भी स्विकार किया है कि ट्रेड विनियन के जो भी लोग है वह अब commercialized हो गए हैं वह मजदूर हित की बात नहीं करते हैं जब तक मजदूर हित की बात नहीं करेंगे जब तक मजदूरों का अब मजदूरों का भरूसा नहीं जीतेंगे तब तक ना तो स्ट्राइक सफल होगा और नहीं आप मजदूरों को कुछ दिला पाएंगे बेहतर यहीं है कि सभी संगठन के लोग जो भी हैं बड़े बड़े नेता उन लोग को सेमिनार करना चाहिए संजूत रूप से यह नहीं कि बेह में सला कर रहा है एचे में सला कर रहा है सी टू अल़ा कर रहा है एटा कर रहा नहीं संजूक्त रूप से जब तक आप एक नहीं होंगे तब तक आप मज़दूरों को कुछ दिलाने में सक्छम नहीं होंगे क्योंकि परवंधन आपकी जो असलियत है आपकी जो वास्तविक्ता है वह जान चुका है उससे समझ में आ गया है कि आपि लोग में आप से समाने से हैं इन है यह वजह है कि जै conflicting में एक नेता कुछ बोलता है तो दूसरा नेता उसको कंडाड़ीट कर देता है तो अधिया आपको मिलेगा नयाए कैसे मिलेगा आपको सुभधा कैसे दी जाएगी आपको फशुविधाए के अब ही तक पिछले पांच सालों में पिछले एपिसोड में हमने कहा था कि पिछले पांच सालों में mgb 3% किसी को कभी भी नहीं मिला और अगर इस बार 3% mgb मिलता है बहुत अगर दवा बनाएंगे तो है mgb जाकर के आपको पहुंचेगा 7% पर वह भी आपके लिए नुक्सान दे है बात रहा गई मर्जर की तो मर्जर का जब तक आप विरोध नहीं करेंगे जम करके तब तक आप उसमें विसाफ़ नहीं होगे और नतिजाएया होगा कि CMPDIL में चला जाएगा और जब MECL और CMPDI एक साथ हो जागा तो CMPDIL कोल इंडिया से अलग कंपनी हो जाएगे हलाकि MECL के मजदूरों को यह वहां के जो लोग वर्कर्स हैं उनका वितन कम है CMPDIL के अपक्षा बाजूद इसके नुक्सान तो अल्टिमेटली कोल इंडिया कोई होना है इसलिए अब भी वक्त है अब भी समय है सभी ट्रेट इंडियन के लोग इसमें एक जुठों मज़े की बात यह है कि इतना होने के बाद भी बीएमस के जो बड़े बड़े लिडरान है ना तो लक्षमारे डिजी कुछ बात करना चाहते हैं अन्हें फोन लगाई जाती है तो एक पीखी नहीं करते हैं दूसरे हलो हलो करके काड़ देते हैं लगता है जैसे उनका जैसे हमारी आवाद जाही नहीं रही है जबकि उनक कुछ नहीं कहना चाहते क्यों कि इस वार इस वार ही नहीं कई एक कैसे हुआ क्या है बीमस के जो मैं कल के एपिसोड में आपको बताऊंगा कि इनके द्वारा जो जो भी कर्टूते की गई है उसका असर मजदूर हित में उसका असर जे बी सी सी की बैठक पर पड़ रहा है यह वो जानने को या मानने को तियार नहीं है अगर यहीं सिती बनी रही तो निश्ची तोर पे मजदूरों को अपक्षित मांग नहीं मिल पाएगा तो आएए एक दूने ताउन से हुने बात करी है उनलों ने क्या क है मैं लत्यु अधियों है मैंने फूर्ट करता है न कि आने तो इस तीम है करेगा गैठ से ज्यादा तो कामजार भाईयों को सोचने की ज़रोत है अब 28-29 तारिक का का कर दिये अग इस तरह से लोगों अपना हाजरी बनाया है तो तो हो गया ना कि यूनियन का आप सी में लडाई करके यह लोग सब बढ़े रहते हैं तो यह सब मामला है रख कि सबसे ज्यादा तो और मनेजमेंट को देखार हो गया ना कि वहां कोई साहब जो है अपने छोटे साहब को पुरा नाटे फट का रह कि छोटे साथ चाप यूनियन का बोल रहा है हाँ जो लोगा ने जो मालीजी की जैसे जो जो अल्टरनेट मेंबर है चाहे जो बड़े नेता है और चोटे नेता को डाट फटकार कर दी है तो तुक बात नहीं है कि क्या लगता ठीक अब दूसरे संगतन में मुझे क्या बोल इस तरीके का कुछ अगर है तो मनेजमेंट तो देख लिया ना कि आप आपस में ही एक नहीं है कि दूसरा संगतन तो चोड़ दिए अभी तक है तो हम तो सब हो गए ना हम लोग होना तो अभी देखिए आपका माईए वेजगोट के लिए हम लोग तो बैठने वाला मुद्दा तक के हमारा गायब होगे हम लोग अभी भी चौथे नंबर तो बैठ रहे हैं अब और कितना हम लोग अपने आपको छोटा कर ले तो पिर भी अगर नहीं हो रहा है लोगों को संतुष्टी नहीं समझ में आ रहा है तो हम क्या करें जह लोग अपने आपको शांद की अपको कोई उगली नहीं उठा सकता ना कि वाल की मीटिंग से हमस्के तो सब लोग एक साथ एक सूर पे बात कर रहे हैं आपको नातों पांडे जीन लीडर करके हमारे हैं व्लोग सब सम्मान दे रहे हैं बात करते हैं लेकिन आप दूसरा हमारा आपसी में तो कुछ बातों को लेके मन मोटाओ था तो जिसको हम लोग खुदी आपसी में ठीक किये लेकिन उस बीच में तो किसी में छोड़ा नहीं ना सब हमारी पर यूंगली उठा रहे थे अब आपका देखेंगे कि चारों यूनियन के वरिष्ट नेता और सभी साथ मिलके एक सूर्पे बात किये हैं यह अच्छी बात है और यूनियन एक रहेगी तभी जाकर हम लोग कुछ करा पाएंगे ने तो मुझे नहीं रगता है कि हम लोग बहुत कुछ अच्छा करा पाएंगे कि कि मनेग्मेंट की जो मंसा है यह चाहती है कि आपसी में लड़े सब और अपना खुदी वो हम लोगों से बात ना कर पाएं लेकिन इस बार वो तो सफल नहीं हो पाए इस बार तो कम से कम पूरा कर पूरे सभी सभी सारों संगठन के सबी वरिस्टे से लेके जूुनियर तक के सभी साथ में सुर्पित भीनहीं हम फुदेरा सोट कि नीराज हो कर ने निराश हो कि नाई निवस्येशं में निवस्येशं के पाठ्थ है हूँ वाँ चरेक टा खालो इंड ऐस चब अगया निराश भी थी च्रेन निराश हो गार तो लडाई तो चलता रहता है इसब कि इसमें पूचित नहीं है कि इराज क्या है रनिती बनेगी तेखेंगे समय आएगा सब लोग मिलते हैं अपना लड़ेंगे और इसका सुने कि कहां पी नियर आदमी जो नियर आदमी को डाट कर दिया सारजरिक पर से कौन था बता नहीं क्या क्या है कुछ नहीं होते रहता है उसाद इस इसका को थे आप शूड़िए कि भी आपकर समय क्षा लोग कुछ लोग प्रों कि लिए का है कि तो फिर रहने उसकी लिये काह उन्य न फीक है लेकिन अधिन शुशु जानकारी होनी चाहिए लिए कोण लोग तेवाई कि संगतन के लोग कोoidर बात किनारी जाके बुलते है हुआ हैं हो सब घया है नहीं है सब बहुत बढ़ा चीज नहीं है ऑफ अ है होटो जाता है इसा ऩम होते है इतन एक निए एक नहीं होता लेकिन वह आपस का अपना संगतन कि है उन्हों का अनूऩ क्या करे कि